जय हिंद प्यारे साथियों, कैसे हो आप सब? बिल्कुल मस्त होंगे। Unique study with Ajay YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर, और ये टॉपिक जुड़ा हुआ है मेरे प्यारे साथियों, अभी जो दिसंबर 2022 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसका जो कल रिजल्ट आया है उस रिजल्ट से रिलेटेड। और यहाँ पर मैं पिछले दो साल से नेट का फर्स्ट पेपर और ज्योग्राफी दोनों पढ़ा रहा हूँ, और मेरा खुद का तीन बार ज्योग्राफी से जेआरएफ क्वालिफाई है। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि दिसंबर 2022 के लिए जो हमारा बैच चला था उसमें कितने कैंडिडेटों का जेआरएफ हुआ है, हाईएस्ट स्कोर कितना था बैच का। इसी तरीके से हम बात करने वाले हैं फर्स्ट पेपर के बारे में कि फर्स्ट पेपर में हमारे बैच में कितने कैंडिडेट थे, कितना क्या स्कोर है, इस सभी चीज़ों के बारे में मैं यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ। बाकी मॉर्निंग में मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपके साथ डिस्कस किया था बाकायदा रिजल्ट को दिखाकर जो मेरे बैच से थे। तो प्यारे साथियों, सबसे पहले तो एक बात बता दूं, देखो जेआरएफ का रूल होता है कि जितने कैंडिडेट एग्जाम देते हैं उसके एक परसेंट का जेआरएफ क्वालिफाई किया जाता है, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं हुआ। ज्योग्राफी में केवल जीरो पॉइंट छः चार परसेंट कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई किया गया है, ठीक है। अब की बार केवल दो सौ बावन कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है, मात्र पूरे इंडिया में दो सौ बावन कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है, दो हज़ार तीन सौ सत्तावन कैंडिडेटों का नेट क्वालिफाई हुआ है। तो जाहिर सी बात है जेआरएफ की कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा गई थी क्योंकि जीरो पॉइंट छः चार परसेंट कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है। यदि एक परसेंट के आसपास करते तो हमारे बैच से जो जेआरएफ क्वालिफाई करने वाले कैंडिडेटों की संख्या थी वो ज्योग्राफी से लगभग तीस प्लस जाती। और फिलहाल में हमारे बैच से टोटल बीस कैंडिडेट का जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है। तो एक बार हम दिखा देते हैं। देखो जो ज्योग्राफी का बैच था उसमें टोटल चार सौ चौबीस कैंडिडेट थे, जिसमें से बीस कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है। बैच से हाईएस्ट स्कोर है राम पुरोहित का एक सौ अट्ठावन क्वेश्चन नंबर, दो सौ में से एक सौ अट्ठावन नंबर आए हैं इनके। इसके अलावा कोमल है जिनके दो सौ में से एक सौ अट्ठावन नंबर आए हैं ज्योग्राफी में। कृतिका के दो सौ में से एक सौ छप्पन नंबर है, विष्णु के एक सौ चौवन नंबर है, अमन के एक सौ चौवन नंबर है, सोनाली के एक सौ बावन है, अमित के एक सौ बावन है, देवेंद्र के एक सौ बावन है, हिमांशु के एक सौ पचास है, चिंकिता के एक सौ पचास है। ये है हमारे बैच के टॉपर जिनके सबसे ज़्यादा स्कोर हुआ है। लेकिन मेरा जो टारगेट था वो अब की बार भी पूरा नहीं हो पाया, क्योंकि मेरा सबसे मेनली टारगेट था कि कम से कम पांच ऐसे कैंडिडेट हो जिनके ज्योग्राफी में 80% प्लस मार्क्स आए, मतलब जिनके ज्योग्राफी में कम से कम अस्सी क्वेश्चन ठीक हो। ये टारगेट अब की बार भी नहीं पूरा हो पाया। और यदि एक परसेंट कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई करते तो हमारे यहाँ पर जेआरएफ पास करने वाले लोगों की संख्या कम से कम तीस होती, बाकी तीस से प्लस ही जाती। तो ये वो कैंडिडेट हैं जिनका हमारे इस बैच से जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है और ये हमारा स्कोर है प्यारे साथियों। अब यहाँ पर हम बात करें, देखो 75% प्लस का स्कोर करने वाले कैंडिडेट हैं दस, 70% के आसपास का स्कोर करने वाले लोगों की संख्या 20 के आसपास थी। कुछ कैंडिडेट थे जिनके सब्जेक्ट में बहुत अच्छा स्कोर था लेकिन फर्स्ट पेपर में उनका कम स्कोर था, जिसकी वजह से जेआरएफ नहीं हो पाया। इसके अलावा यहाँ पर हम बात करें प्यारे साथियों, दिसंबर 2022 का जो रिजल्ट है उसमें हमारे यहाँ से 20 कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है और सड़सठ कैंडिडेटों का नेट क्वालिफाई है। दिसंबर 2021 से जून दो बाईस वाला जो बैच चला था उसमें हमारे बैच से 21 कैंडिडेटों का जेआरएफ था, चौवन कैंडिडेटों का नेट क्वालिफाई हुआ था। दिसंबर 2020 और जून 2021 वाले सेशन में 17 कैंडिडेट का जेआरएफ हुआ है और 40 कैंडिडेटों का नेट क्वालिफाई हुआ है। तो हमारे ओवरऑल बैच का बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है कि 20 कैंडिडेटों का यहाँ पर जेआरएफ क्वालिफाई हुआ है। बाकी पिछली बार की तुलना में रेशियो थोड़ा सा कम गया और उसका सबसे बड़ा रीजन है पास करने की संख्या कम कर दी, मात्र जीरो पॉइंट छः चार परसेंट कैंडिडेटों का जेआरएफ पास किया गया। अब जून 2023 के लिए हमारे यहाँ पर नया बैच शुरू हो चुका है प्यारे साथियों, और यहाँ पर दो बैच स्टार्ट हो चुके, जून 2023 के लिए भी, दिसंबर 2023 के लिए भी। और हमारा सबसे मेन टारगेट है ज्योग्राफी में कम से कम पाँच ऐसे कैंडिडेट हो जिनके 80 प्लस क्वेश्चन ठीक हो, और 80 प्लस क्वेश्चन ठीक करने के लिए जो भी बेस्ट कंटेंट होगा सारा सब कुछ मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा। जून 2023 के लिए जो ज्योग्राफी का बैच है उसमें मैं आपको क्या-क्या पढ़ाऊंगा, किस तरीके से पढ़ाऊंगा, यदि आप डिटेल से जानना चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक वीडियो का लिंक दिया है, उसको जरूर देखना। यदि हम चार्जेस की बात करें, देखो ये चार्जेज हैं ओवरऑल जून के लिए, लेकिन इनमें फिलहाल में ऑफर चल रहा है जो मैं आपको थोड़ी देर में बता दूंगा, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। उसके बाद हम बात करें नेट जेआरएफ के फर्स्ट पेपर की, तो फर्स्ट पेपर का प्यारे साथियों रिजल्ट कुछ इस तरीके से है। हमारे फर्स्ट पेपर के टोटल तीन बैच बने थे, एक बैच में 310 कैंडिडेट थे, दूसरे में 250 थे, एक में 130 थे। यदि मैं मार्क्स की बात करूँ तो हिमेश के हाईएस्ट चौवालीस क्वेश्चन ठीक हुए हैं, प्रिया के छियासी मार्क्स हैं, अमित के छियासी मार्क्स हैं, अमन के चौरासी हैं, सोनाली के चौरासी हैं, प्राची के चौरासी हैं, राजेश के बयासी हैं, तान्या के बयासी हैं, अभय के बयासी हैं, गौरव के अस्सी हैं, आदिल के अस्सी हैं, हिमांशु के अस्सी हैं और आंचल के अस्सी हैं। तो ये हमारे बैच के टॉपर्स हैं फर्स्ट पेपर वाले बैच के। यहाँ पर भी मेरा ओवरऑल पूरा टारगेट कंप्लीट नहीं हो पाया क्योंकि मेरा टारगेट था कि बैच में कम से कम पाँच ऐसे कैंडिडेट हो जिनके 45 प्लस क्वेश्चन ठीक हो, ठीक है, जो हिमेश और प्रिया लगभग वहाँ तक पहुँच चुके थे, ये केवल एक क्वेश्चन की वजह से रुके हैं। तो ये है प्यारे साथियों हमारे फर्स्ट पेपर के बैच के टॉपर। और यदि मैं ओवरऑल मार्क्स की बात करूं तो प्यारे साथियों यहाँ पर बिल्कुल मैंने सारी चीज़ें लिखी हैं। 80 प्लस मार्क्स लाने वाले 13 कैंडिडेट थे, 78 मार्क्स लाने वाले 11 कैंडिडेट थे, 76 मार्क्स लाने वाले 17 कैंडिडेट थे, चौहत्तर मार्क्स लाने वाले 22 कैंडिडेट थे, बहत्तर मार्क्स लाने वाले उनचालीस कैंडिडेट हैं, 70 मार्क्स लाने वाले उनसठ कैंडिडेट हैं। तो ये है प्यारे साथियों हमारे फर्स्ट पेपर के बैच का रिजल्ट। तो यदि आप फर्स्ट पेपर, अब की बार यदि फर्स्ट पेपर ठीक ना होने की वजह से आपका जेआरएफ रुक गया, नेट रुक गया, तो भाई जून 2023 के लिए हमारा फर्स्ट पेपर का बिल्कुल फ्रेश जीरो लेवल से बैच स्टार्ट हो चुका है, आप वो बैच ज्वाइन करें। और फर्स्ट पेपर में जो कम नंबर आते हैं, फर्स्ट पेपर की वजह से जो आपका जेआरएफ रुकता है, नेट रुकता है, इस समस्या का हंड्रेड परसेंट समाधान हो जाएगा। कभी भी आपका फर्स्ट पेपर की वजह से ना तो नेट रुकेगा ना जेआरएफ रुकेगा, हंड्रेड परसेंट आपके फर्स्ट पेपर में बहुत गजब का स्कोर होगा। बिल्कुल जीरो टू टॉप लेवल पर पढ़ाएंगे। ध्यान रखना, चाहे आप ज्योग्राफी का बैच लो चाहे फर्स्ट पेपर का, हम पेपर पैटर्न और पेपर लेवल दोनों का बहुत ही स्पेशली तरीके से ध्यान रखते हैं।
उसके बाद प्यारे साथियों, ये हमारे पिछले बैच का रिजल्ट है जिसमें हमारे 21 कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई हुआ था, ठीक है। और ये पिछले वाले देखो, पिछले वाले बैच में अब की बात के बैच में अंतर देखो, पिछले वाले बैच में 75% प्लस का स्कोर करने वाले 5 कैंडिडेट थे और अब की बार 75% प्लस का स्कोर करने वाले कैंडिडेटों की संख्या 10 हो गई, ठीक है। और यदि 1% कैंडिडेटों का जेआरएफ क्वालिफाई होता तो भाई साहब जेआरएफ पास करने वालों की संख्या भी ओवरऑल 30 प्लस जाती, ठीक है। अब यदि आप दोनों पेपर में से किसी का भी बैच लेते हो तो आपके यहाँ पर regular live class, recorded class, PDF, current affair, Sunday to Sunday test, mock test, previous year question, practice question, overall सब कुछ मिलेगा। चाहे फर्स्ट पेपर का बैच लो चाहे सब्जेक्ट का, आपको एक भी किताब खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब हम यहाँ पर बैच के चार्जेस की बात करें तो प्यारे साथियों, यदि आप केवल ज्योग्राफी का बैच लेते हो, सबसे पहले हम बात करते हैं, यदि आप केवल और केवल ज्योग्राफी का बैच लेते हो और जून तक के लिए लेते हो तो अट्ठारह सौ रुपये फीस है अगले दो दिन के लिए, बाद में इक्कीस सौ रुपये हो जाएगी। यदि आप दिसंबर के लिए लेते हो ओनली ज्योग्राफी का बैच तो अगले दो दिन तक फीस है बाईस सौ रुपये, बाद में सत्ताईस सौ रुपये हो जाएगी। यदि आप ज्योग्राफी का असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए लेते हो तो फिलहाल में फीस है पैंतीस सौ रुपये, बाद में पाँच हज़ार हो जाएगी। इसके अलावा प्यारे साथियों, यदि आप दोनों पेपर के लिए लेते हो, फर्स्ट पेपर और ज्योग्राफी के लिए, तो जून तक फीस है, जून के लिए फीस है पैंतीस सौ रुपये, लेकिन फिलहाल अगले दो दिन के लिए केवल सत्ताईस सौ रुपये। और यदि आप दिसंबर तक के लिए बैच लेते हो तो फीस है इक्यावन सौ रुपये, जो कि फिलहाल में अगले दो दिन के लिए केवल सैंतीस सौ रुपये। यदि एक मैं और स्पेशल ऑफर दे देता हूँ प्यारे साथियों, सौ रुपये का और कम पे है यदि आप अगले दो दिन में बैच लेते हो। उसके बाद हम बात करें केवल फर्स्ट पेपर की, यदि आपको केवल फर्स्ट पेपर का बैच चाहिए तो प्यारे साथियों फर्स्ट पेपर की भी फीस है जून तक के लिए पंद्रह सौ रुपये और दिसंबर तक के लिए है मेरे प्यारे साथियों दो हज़ार रुपये। लेकिन यदि आप अगले दो दिन में लेते हो तो यहाँ पर भी आपको दो सौ रुपये का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट पेपर की जून तक की फीस हुई तेरह सौ रुपये और दिसंबर वाले पेपर के लिए फर्स्ट पेपर की फीस हुई केवल अट्ठारह सौ रुपये अगले दो दिन के लिए। और यह है सारा सीन प्यारे साथियों, हर हाल में जून में जेआरएफ क्वालिफाई करना है, वो भी बहुत गजब के मार्क्स के साथ इस तरीके से। और मैं चाहता हूँ कि अब जो अगला रिजल्ट आए उसमें बिल्कुल टॉप में आप लोगों की फोटो हो, वो भी एक बहुत गजब के। और अब मैं पूरे गारंटी के साथ कह रहा हूँ प्यारे साथियों, कंटेंट बहुत बेस्ट प्रोवाइड करवाऊंगा मैं आपको। क्या-क्या कंटेंट प्रोवाइड करवाने वाला हूँ उसकी वीडियो इस वीडियो के लिंक में, सॉरी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उन वीडियो का लिंक डाल दिया है, उनको आप जरूर देखना। बाकी मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ प्यारे साथियों, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ, यदि फर्स्ट पेपर में कोई भी कैंडिडेट 45 प्लस क्वेश्चन ठीक करता है, ज्योग्राफी में कोई भी कैंडिडेट 80 प्लस क्वेश्चन ठीक करता है, तो मैं उसके घर पर एक बहुत ही शानदार सा गिफ्ट डिलीवरी करवाऊंगा, ठीक है। एक बहुत ही शानदार सा गिफ्ट कोरियर करवाऊंगा यदि ज्योग्राफी में 80 प्लस का स्कोर करता है, फर्स्ट पेपर में 45 प्लस का स्कोर करता है तो, ठीक है। तो ये थी पूरी पूरी कहानी प्यारे साथियों। बाकी आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए। Thanks bye मेरे प्यारे साथियों।